अस्सलाम आज हम डिस्कस करेंगे कि First Money किसे कहते हैं और Second Money क्या होती है और घर ख़रीदना अपने लिए, फैमिली के लिए या घर ख़रीदना Investment के लिए, दोनों में क्या फ़र्क है। और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि 2 Income Streams क्या हैं और वो क्यों इतनी इम्पोर्टेंट हैं। अगर आपके पास 2 Income Streams नहीं हैं तो आपके बिजनेस करने के चांसेस कम हो जाते हैं। 2 इनकम स्ट्रीम वालों के बिजनेस करने के चांसेस हमेशा ज़्यादा होते हैं। तो 2 Income Streams क्या हैं, कैसे डेवलप होंगी, तो ये हम कुछ स्ट्रेटेजी डिस्कस कर लेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लेते हैं। तो पहला कॉन्सेप्ट है First Money Second Money. लेकिन First Money Second Money को समझने के लिए पहले एक एग्जांपल समझ लें कि मैं जब अपने घर वालों के लिए घर खरीदता हूँ, क्योंकि अम्मी कहती हैं कि बेटा छत होनी चाहिए। <clears throat> सारी अम्मियाँ कहते हैं, पाकिस्तान में सारी अम्मियाँ कहती हैं कि बेटा घर अपना होना चाहिए। अब अम्मियों को फाइनेंस या समझाना तो खैर मुश्किल हो जाएगा, तो अब हम उसकी बैकग्राउंड थोड़ी समझ लेते हैं। एक हज़ार साल पहले, मुझे नहीं पता इस ज़मीन पे जहाँ मैं आज बैठा हूँ कौन रह रहा था, वो जो भी था वो आया चला गया। उस एक हज़ार साल में कोई मेरा ख्याल है सत्तर अस्सी नस्लें गुजर चुकी होंगी, वो सारी आई और चली भी गई। आज मेरी बारी है, उसके बाद मैं भी चला जाऊंगा, फिर पता नहीं कौन रहेगा यहाँ पे। तो छत, छत का कॉन्सेप्ट क्या है बेसिकली? आप छत, अम्मी कहती हैं छत होनी चाहिए, विदाउट रियलाइजिंग कि सारी जिंदगी बगैर छत के गुजारी है आपने। क्या छत नहीं थी, सर पे छत ही नहीं थी, बगैर छत के सारी जिंदगी गुजर गई आपकी। तो अम्मियों को ये समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि सारी जिंदगी जहाँ छत पहले भी थी, आज भी है और कल भी होगी। आ, सिर्फ कॉन्सेप्ट होता है पीस ऑफ माइंड का कि घर अपना होना चाहिए। ये अम्मियों का कॉन्सेप्ट है वैसे आमतौर पे। तो हमारी पूरी कौम जो है वो एक घर लेने के लिए और एक गाड़ी लेने के लिए, दो चीजें लेने के लिए अमूमन एक पूरी नस्ल गुजर चुकी होती है। वो जब कब्र की तरफ जा रही होती है तो उस वक्त उनके पास होता है एक घर और एक छोटी सी गाड़ी, जो कि फिर आगे बच्चे डिवाइड करते हैं। जब वो टुकड़ों में डिवाइड करते हैं तो हर बच्चा अपनी दौड़ में लगे आता है अपना घर लेने के लिए। उसकी भी कोई आधी जिंदगी गुजर जाती है इस चक्कर में। तीसरी नस्ल बाकी दो से थोड़ी बेहतर होती है। तो जब घर आप अपने लिए लेते हैं तो उसके अंदर जो आप उसको बेच नहीं सकते। कभी देखें आप घर खरीदने के लिए आप कहते हैं मैंने घर खरीदना, अपना घर खरीदना, उस चक्कर में आप जिंदगी के तीस चालीस साल भी लगाएंगे। उसके बाद आप ये उम्मीद कर रहे थे कि देखो मैंने आज ये घर पचास लाख रुपए का लिया है, कल को ये दो Crore का हो जाएगा। वो दो Crore का हो या बीस Crore का हो, जब घर आपका अपना होता है तो वो किसी काम का नहीं होता। फाइनेंस और वेल्थ क्रिएशन के पर्सपेक्टिव से मैं बात कर रहा हूँ।
मैं आपके सुकून या पर्सनल डिजायर की बात नहीं कर रहा। अगर आपकी पर्सनल डिजायर है, जैसे मेरी डिजायर है, मैंने महल लेना, ओके मैं महल ले लूंगा, वो डिजायर है, वो मेरी डिजायर है, वो मेरी जात से ताल्लुक रखती है चीज, लेकिन उसको वेल्थ क्रिएशन में मिक्स मत कीजिए। जब मैं घर बीवी के लिए लेता हूँ, माँ बाप के लिए लेता हूँ, उससे मेरी वेल्थ नहीं क्रिएट होती, बल्कि वो मेरे सर पे एक लाइबिलिटी चढ़ जाती है। मैं 2 Crore रुपए का अब एक घर खरीदूंगा, इसी 2 Crore से अगर मैं Mitthai ki dukan खोल लेता तो आज 5-6 लाख रुपए मेरी पर मंथ इनकम आ रही होती। लेकिन अब ये 2 Crore मुझे एक टका नहीं देने वाला, ये 2 Crore मेरा गया। अब अगर ये घर 5 साल के बाद मुबारक हो जी, ये तो 10 Crore का घर है, मेरे किस काम का? क्योंकि 10 Crore सारी जिंदगी मेरे हाथ में नहीं आने वाला। बीवी बेचने नहीं देगी, अम्मी बेचने नहीं देंगी, अब्बू बेचने नहीं देंगे, भाई बेचने नहीं देंगे, क्योंकि पाकिस्तान में भाई ऊपर वाले फ्लोर पे रहते हैं, उससे बड़े भाई उससे ऊपर वाले फ्लोर पे रहते हैं। तो ये घर तो नहीं बिकने वाला, it's out of question. तो फिर आपने अगर पैसे जनरेट करने हैं तो आप अपने घर के लिए घर नहीं खरीदते, आप लेते हैं एक इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी और उसको 3 साल के लिए छोड़ देते हैं। 3 साल के बाद आप उसको खुला कराते हैं और 4 पैसे आप कमा लेते हैं। ये एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आप लोगों को। अब आ जाइए Amazon के अंदर, लेकिन Amazon से पहले फर्स्ट इनकम और सेकंड इनकम, 2 Income Streams समझ लें हम लोग। 2 Income Streams वाजिब हैं आपके ऊपर। उसकी वजह यह है कि आप Amazon बिजनेस बिल्ड कर भी लेंगे तो एंड पर आपके पास है एक Amazon का अकाउंट, आपके पास है आपकी चलती हुई दुकान, उस दुकान से आप महीने का 2000-3000 डॉलर बनाते हैं और हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं आप। अब मैं आपसे कहता हूँ चलें इस दुकान को बेच दें, आप बेचेंगे इस दुकान को? ये वो दुकान है जिससे आपका घर चल रहा है, कैसे बेचेंगे? आप बोलेंगे ओहो अगर मैं बेच तो दूं ठीक है, मुझे, मैं मानता हूँ मुझे 3 साल का प्रॉफिट आ रहा है, लेकिन पता नहीं अब 3 साल में मेरा इतनी जल्दी दूसरा बिजनेस खड़ा हो ना हो, डर खौफ थोड़ा आएगा आपके दिल में। तो अगर आपके पास इस वक्त 2 Income Streams होती हैं, अगर आपकी फुल टाइम जॉब चल रही होती, Amazon आपका सेकेंडरी बिजनेस होता, वो आप कहते कोई बात नहीं खुला करा दो, उसको बेच दो, फ्लिप कर दो, मैं दूसरा अकाउंट बिल्ड कर लूंगा, मेरी प्राइमरी इनकम ऑलरेडी मेरे पास आ रही है। तो बिजनेसेस 2 होने चाहिए, Income Streams 2 होनी चाहिए, जुबानें इंसान को 2 आनी चाहिए, पासपोर्ट इंसान के पास 2 होने चाहिए, उसको 2 स्किल्स आनी चाहिए, हर चीज 2 होनी चाहिए, एक्सेप्ट जो आप लोगों को पता है, ठीक है। तो अब कैसे करें 2 Income Streams, कैसे करें? तो अगर आपकी जॉब चल रही है, अच्छी हाई पेइंग जॉब है, तो नहीं छोड़ें, उसको रखें अभी।
आ, क्योंकि आपको दो Income Streams जब तक डेवलप नहीं होंगी आप कोशिश करेंगे उसको ना छोड़ें। तो अब अच्छा, अब आप कहते हैं नहीं जी मैंने Amazon ही करना है, मुझे हर सूरत में यही बिजनेस करना है, तो फिर इसके भी दो अकाउंट होने चाहिए, एक नहीं बल्कि आपके पास दो Amazon के अकाउंट होने चाहिए। एक से घर चलना चाहिए, एक को आप रखते हैं flipping के लिए, ट्रेडिंग के लिए, घुमाने के लिए, as a product buy sell buy sell buy sell. जब दिल चाहे खुला करा दिया, बेच दिया, चलो जी दूसरा अकाउंट खड़ा कर दिया। ये अकाउंट जिससे मेरा घर चल रहा है इसको रहने दें घर के लिए। ये एक बेहतर स्ट्रेटेजी है, इससे आपकी दो Income Streams भी होंगी, दो Amazon अकाउंट्स आपके चल रहे हैं, दो डिफरेंट प्रोडक्ट्स आपकी बिक रही हैं दो डिफरेंट अकाउंट्स के अंदर। ये बेहतर स्ट्रेटेजी है। अच्छा, अब आ जाइए first money second money. First money आपने, आप कहते हैं जी मेरा घर 20 Crore रुपए का, मेरे अब्बू की जायदाद 20 Crore रुपए की, किस काम की वो 20 Crore किस काम का जिससे आप एक बिजनेस ना खड़ा कर सकें? क्यों नहीं कर सकते? जी अब्बू कहते हैं ये घर नहीं बेचने दूंगा, अब्बू कहते हैं ये फैक्ट्री को आप हाथ नहीं लगा सकते। तो फिर ये बोलना बंद कर दें कि 20 Crore का मालिक हूं, इसलिए कि आप मालिक वाले कुछ भी नहीं है, आपकी जेब में जो है इस वक्त आप उसी के मालिक हैं। प्रॉपर्टी आसानी से लिक्विडेट नहीं होती, वो कोई लिक्विड एसेट नहीं है जो, जो रातों रात आप उसको लिक्विडेट करें और कैश जनरेट करें और बिजनेस शुरू कर दें। First money के बगैर आपका दुनिया भर में कहीं कोई बिजनेस आसानी से खड़ा नहीं हो सकता। सर्विसेज बिजनेस हो सकता है जिसके अंदर आप खरीदो फरोख्त नहीं करते बल्कि अपनी सर्विसेज बेचते हैं। तो आप अपनी सर्विसेज बेच बेच के बेच बेच के बेच बेच के First Money क्रिएट करते हैं। First money से आप एक बिजनेस खड़ा करते हैं, उस बिजनेस से आपका घर चलना शुरू करता है। लेकिन अब आप कहते हैं इस बिजनेस को मैं खुला नहीं करा सकता, ट्रेड ऑफ नहीं कर सकता क्योंकि मेरा घर चल रहा है इसके ऊपर। तो जिन लोगों की दो Income Streams नहीं होती फिर उन्हें Second Money चाहिए होती है। Second Money से वो दूसरा बिजनेस खड़ा करते हैं, उस बिजनेस को वो फ्लिप करते हैं और मजीद स्पीड में वेल्थ क्रिएट करते हैं। ये तो एक कॉन्सेप्ट हो गया। अच्छा, जिन लोगों की जॉब चल रही है, अच्छी जॉब चल रही है, दो हजार डॉलर पर मंथ सैलरी आ रही है, जॉब चल रही है, कंफर्टेबल है, उन्होंने Amazon का एक अकाउंट बिल्ड किया। अब Amazon से आने वाली इनकम है सेकेंडरी इनकम, ये अब उनके पास होगी दो Income Streams. हाँ, अब इसको ये फ्लिप कर सकते हैं। तो जिन लोगों के पास एक Income Stream है उन्हें First Money चाहिए एक बिजनेस खड़ा करने के लिए। जिनके पास कोई भी Income Stream नहीं है उनको First Money चाहिए एक बिजनेस खड़ा करने के लिए जो जिससे उनका घर का किचन चलेगा। फिर उनको Second Money चाहिए सेकंड बिजनेस खड़ा करने के लिए जिससे वो फ्लिप करके क्विकली वेल्थ क्रिएट कर सकेंगे। सारी बात हो रही है वेल्थ क्रिएशन की। घर खरीद लेने से 5 Crore रुपए का मेरा घर है, बेकार है आपका ये घर, क्योंकि इस घर में और 1 Crore वाले घर में कोई फर्क ही नहीं है।
अम्मी अब्बू इसमें भी खुश हैं, अम्मी अब्बू इसमें भी खुश हैं। अम्मी अब्बू से पूछो, वो कहते हैं बेटा छत चाहिए। अब वो उन्होंने ये थोड़ी बोला था कि छत पांच Crore की होनी चाहिए या छत एक Crore की होनी चाहिए। आपने उनकी तसल्ली के लिए अपनी जिंदगी की सारी कमाई लगा के घर तो ले लिया, वेल्थ क्रिएशन से गए। अब आप वेल्थ क्रिएशन नहीं होने वाली, वेल्थ क्रिएशन कैसे होगी? तो वेल्थ क्रिएशन के लिए First Money चाहिए, और जिनके पास एक इनकम स्ट्रीम है उन्हें तो First Money भी चाहिए, फिर Second Money भी चाहिए। उनको दो बिजनेसेस खड़े करने पड़ेंगे, एक से घर चलाना, एक को फ्लिप करना, फ्लिप करना, फ्लिप करना, रोटेट करना, वेल्थ क्रिएट करनी जल्दी से। गुडविल मनी आएगी फिर दूसरे अकाउंट, फिर गुडविल आई, फिर तीसरा अकाउंट, वो वेल्थ क्रिएट होनी शुरू होगी, वेल्थ आपकी ग्रो करना शुरू करेगी। No choice, first money second money आपको चाहिए चाहिए। जिनकी ऑलरेडी स्टेबल Income Streams आ रही हैं उन्हें सिर्फ First Money चाहिए, एक ही बिजनेस खड़ा करें जिसको आपको घुमाना शुरू कर दें। बिल्कुल ऐसे ही कि मेरे पास ऑलरेडी घर है, अब मेरे पास First Money आई, मैंने एक घर डिफेंस में खरीदा, बहरिया में खरीदा, उसको फ्लिप कर दिया दो तीन साल के बाद। अब ये मेरा इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी कहलाती है, ये मेरा बिजनेस की मनी है जिससे मैं अब अपना वेल्थ क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये था कॉन्सेप्ट आपका First Money का, Second Money का। दो Income Streams वाजिब हैं आपके ऊपर, आपको भी पता लग गया, दो Income Streams आपको बिल्ड करनी होंगी और स्ट्रेटजीज लाइफ की कि कैसे मैनेज किया जाए इसको।